तो आज में अपने किचन में आप सबसे जो रेस्पी शेयर करूंगी वो है रसमलाई और ये रसमलाई मैं बिल्कुल अलग तरीके से बनाऊंगी और इसे मैं चूले बद तो बिल्कुल नहीं बनाऊंगी इसे हम बगार पकाय बनाएंगे तो चलिए देखते हैं एक ऐसे बनत एक बड़ा कप हमने दूद कर लिया है उसे हमने बॉइल करके ठंडा कर लिया है अब इसमें हम चीनी आइड करते हैं इसमें तकरीपन हम 6-6 तेबल स्पून चीनी आइड करेंगे यूंके रसमलाई के लिए जो हमें दूद चाहिए होता है वो थोड़ा मीठा होता है और ठ दूद नहीं है यह हमने बॉइल करके इसको अलका सा बस रूम ट्रेचर पर ठंडा कर लिया है तो चली जी हमने दूर में चीनी को अच्छे से मिक्स कर लिया है अब हम दसमेलाई कि लाना शुरू करते हैं तो यहां पर हमने डबरोठी के 8 स्लाइस लिये हैं यहां हमने इस साइस की डबरोठी नहीं ली हमने यह इस तरह का छोटा साइस लिया है तो अब हम इससे रसमेलाई कि लाना शुरू करते हैं और एक हम स्लाइस को हाथ में पकड़के जिसमें यह दूद चीनी वाला जो है इससे हम खोड़ा खोड़ा सा करके डबरोठी को उपर लगाएंग और अब हम यह हमने खोड़ से बिष्टे लिये थे इसे हमने बाली पर एक सा काट लिया है अब इसे हम थोड़ा से लेंगे और लगरोठी के सेंटर में रख देंगे और इसे हाथ की मदब से हम इस तरह से पूछ करते जाएंगे चलिए अब इसे हम हलके हाथ से इसे हम पूछ कटते रहते हैं और इस तरह हम इसका एक पेड़ा सा बना लेंगे इस तरह हमने इसको दबाना है हलके हाथ से और इसे हम रसमलाई की शेफ दे देंगे तो चलिजी देखिए हमारी पहली रसमलाई बन कर त्यार हो चुकी है देखिए कितने अच्छ से परफेक्ट बनी है दोनों तरफ से यह देखिए इसे हमने हलकलका से पुछ कर दिया था रसमलाई की हथा है अब इसे उस प्रेट रफेड मे रख देंगे हम दूसरी भी बना लेंगे इसंपर भी और ये हम दूसरी पह बिस तरह दूद लगा लेंगे बहुत ही असान और जल्दी और जटपट बनने वाली रेस्पी है आपके घर कोई अचानक महमान भी आ जाए तो आप इसे ये मीठा बना कर जल्दी से खिला सकते हैं और इस पर भी आपने मेट रेस्पी ज़रूरू प्राई करनी है इस पर हमने दूर से देखें दबरोठी को नरम कर लिया है इस पर हम पिस्ता लगाएंगे ड्राई पूस्ट आप अपनी मर्दी का कोई सा भी यूज़ कर सकते हैं जो आपको पसंद हो मैं यहां पर पिस्ता यूज़ कर रही हूं तो इस तरह हम इसे भी पुश कर लेंगे किस तो चलिए जी हमारी दूसरी रसमलाई बनकर त्यार होगी हम इसी तरह हम सारी बना लेते हैं और फिर आपको दिखाते हैं तो जी चलिए हमने सारी देखिए रसमलाई हमने त्यार कर ली हैं आठ रसमलाई हमने यापर त्यार की है और जो यह दूर बचा है तो इसमें हम इस मिल्क पावडर दूज में मिक्स कर लिया है अब हम इस दूप को जो हमने रस्मलाई त्यार करके रखी हुई है उसके पडाल देंगे थोड़ा-थोड़ा सा करके इस तरह से करना में में रस्मलाई ख रहां और हम हम ऩॉझे अ घर को फिस्तस भी है अब और हम इस पर खोड़ा से फिस्ते है Canal TV यह देखिए बहुत ही सॉफ्ट मुलाइम रस्मलाई हमारी बनी है जाते ही मुझ में घुल जाएगी और बहुत ही अलग तरीका है रस्मलाई का शाहिदी किसी ने इस तरह से बनाई हो अब इसे हम फ्रीजर में ठंडा कर लेंगे आदे एक घंटे के लिए फिर आपको दिखाते हैं तो जी हमने रस्मलाई को फ्रीजर में ठंडा कर लिया है और देखिए अच्छे से मारा दूबीस में ठंडा हो चुका है तो अमें आपको एक ट्राइक कर बाती हूं किस तरह की बनी है देखिए हम इसे प्लेट में निकालते हैं और यह देखिए मैं आपको तोड़के दिखाती हूं एक कितनी ज्यादा सॉफ्ट बनी हो और कितनी अच्छी बनी है यह देखिए उमीद करती हूं आज की वीडियो आपको पसंद आईए होगी तो इसी के साथ ही मैं आप एखिए हाम जाओी है टbourgको आपको ऑ seniors तो पात offers क्वाल में tils 5 दिखेए की प्रेत Grace ने च्परूर स्वेश्वर में सेलं करती है कर दट द् faces करिए एवाब। कर दो और में समय चेसिते हैं अर हो जादाती है